अगर आप एक अच्छा Geyser लेना चाहते हैं अपने घर के लिए तो आपको 20 ब्रांड्स और उनके कम से कम 50 मॉडल्स देखने को मिलेंगे और आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ये सही टाइम है Geyser खरीदने का और मैं आपकी इसमें पूरी मदद करूंगा। मेरा नाम है Vineet Malhotra और मैंने बहुत सारे Geyser मॉडल्स खरीदे अलग अलग ब्रांड्स के, उन्हें कुछ को इंस्टॉल किया अपने घर में, कुछ को अपने ऑफिस में और कुछ आपको स्टूडियो में दिखा रहा हूं ताकि आपको ये पता चले कि इस सीजन में 2023 में best Geyser कौन सा है आपके घर के लिए। गवर्नमेंट की गाइडलाइंस के अनुसार मेरा ये आपको बताना बेहद ज़रूरी है कि इनमें से किसी भी Geyser को जो आप मेरे स्टूडियो में देखेंगे या फिर मेरे घर पे इंस्टॉल्ड देखेंगे या ऑफिस में इंस्टॉल्ड देखेंगे, उसे किसी भी ब्रांड ने नहीं भेजा और ना ही पैसे दिए हैं इस वीडियो को बनाने के लिए। इन सभी मॉडल्स को मैंने खुद खरीदा है, इन्हें लगातार कई महीनों तक यूज़ करके टेस्ट किया है, उसके बाद कंपेयर किया है बाकी सभी मॉडल्स के साथ, ताकि आपको ये बता सकूं कि आपके खरीदने के लायक best Geyser कौन सा है। इससे आपके पैसे बचेंगे, टाइम बचेगा और यही मेरा प्रोफेशन है। बदले में मुझे क्या मिलता है? आपकी सपोर्ट। जब आप मेरे दिए गए अफिलिएट लिंक को यूज करके अपनी परचेज को पूरा करते हैं तो बिना आपके price को एक रुपया भी चेंज करे हुए इस चैनल की मदद होती है और उससे हम ऐसे प्रोडक्ट्स खरीदने की हिम्मत जुटा पाते हैं, पैसे भी जुटा पाते हैं। मैं आशा करूंगा कि आप मेरी मदद फिर से करेंगे और Geyser एंड हीटर लिस्ट जो मेरी recommended vmone recommended geyser and heater list है उसे डाउनलोड करेंगे, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, उसमें सारे मेरे अफिलिएट लिंक्स हैं, उससे मेरी और इस चैनल की बहुत मदद होगी। अब आपको जल्दी से बताता हूं टॉप फाइव गीजर्स जो आप खरीद सकते हैं 2023 में। इस वीडियो के अंदर मैं आपको 15 लीटर मॉडल्स का कंपैरिजन करके दिखाऊंगा। यही कंपैरिजन आप 10 लीटर या फिर 25 लीटर के स्टोरेज गीजर्स, यानी जिनमें आप पानी स्टोर करके गर्म कर सकते हैं, उन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। फर्क उनमें कोई भी नहीं है। मैं आपको एक और बात बता दूं कि अगर आपकी छोटी फैमिली है, दो या तीन लोगों की फैमिली है और आपको एक Geyser लेना है तो 10 लीटर मॉडल लीजिए, और अगर आपकी चार से पांच लोगों की फैमिली है तो आपको 15 लीटर मॉडल ही लेना है। लेकिन अगर आप you know लंबे टाइम तक शावर्स लेते हैं, आपकी फैमिली थोड़ी बड़ी है, then take a 25 litre model. अब आपको बताता हूं the best geyser in India 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर फाइव पे आने वाला Geyser है बजाज का न्यू शक्ति 15 लीटर मॉडल, जिसके अंदर आपको 2000 वाट की पावर यानी 2 किलोवाट की पावर एलिमेंट मिलेगा एंड ये 8 बार प्रेशर के साथ आने वाला Geyser है। बजाज न्यू शक्ति नियो के अंदर आपको 4 स्टार रेटिंग मिलती है और ये मेटल बॉडी के साथ आने वाला Geyser है, जिसमें आपको titanium glass lined coated steel tank देखने को मिलता है। मैंने कहा titanium glass lined coated tank, इसका क्या मतलब है और ये क्यों जरूरी है किसी एक Geyser में, ये आपको अब बताता हूं।
अगर आपके घर के अंदर hard water आता है, यानी खारा पानी, और उस पानी का टीडीएस बहुत ज़्यादा है, तो आपको कभी भी ऐसा Geyser नहीं लेना चाहिए जिसमें सिर्फ स्टील टैंक लगा हुआ हो। आपको titanium glass lined coated tank ही खरीदना है, क्योंकि वो आपके स्टील टैंक पे जंग लगने से बचाएगा और Geyser की लाइफ को बढ़ाएगा। You have to also make sure कि उस Geyser के अंदर एक एनोड रॉड हो। एनोड रॉड एक सेल्फ सेक्रीफाइसिंग रॉड होती है जो कई मटेरियल्स की बनी होती है, एलॉय, मैग्नीशियम एलॉय, मैग्नीशियम और अलग-अलग तरीके की रॉड्स होती हैं। लेकिन अच्छी रॉड के बारे में मैं आपको हर प्रोडक्ट के साथ-साथ बताता जाऊंगा। और hard water की वजह से वो एनोड रॉड सेल्फ सेक्रीफाइस होती जाएगी और आपके Geyser को हमेशा प्रोटेक्ट करती चली जाएगी। आपको एनोड रॉड को साल या दो साल में एक बार चेंज कराना पड़ेगा, but it is an inexpensive accessory जिसे आप आराम से चेंज करा पाएंगे। बजाज के इस Geyser के अंदर आपको कॉपर का एलिमेंट मिलता है और ये मैग्नीशियम एनोड रॉड के साथ आने वाला Geyser है, जिसमें आपको स्वर्ल फ्लो टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलेगी, जो ठंडे और गर्म पानी के बीच में कांटेक्ट को बहुत ज्यादा कम करेगी और ये बहुत अच्छी बात है। इससे पावर सेविंग बहुत हद तक हो पाती है। इस Geyser में आपको टेम्परेचर कंट्रोल नॉब भी मिलेगी और सेफ्टी फीचर्स में आपको four in one multi functional safety valve भी देखने को मिलेगा Geyser में। ये एक अच्छी चीज है। बजाज का ये Geyser वे करता है टेन केजीज और ब्रांड आपको देता है इस पे वन ईयर की कॉम्प्रहेंसिव, टू इयर्स की warranty on the element and five years की वारंटी ऑन द टैंक. अब इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करें, लेकिन उससे पहले आपको price बताता हूं। ये आपको छह हज़ार रुपए का इस समय कॉस्ट करेगा। ये प्राइसेस चेंज हो सकते हैं, इसलिए मैंने इसके लिंक्स आपको दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी और V M one geyser and heater list के अंदर भी, उसे भी आप जरूर डाउनलोड करके चेक करें। उसमें सारे वो प्रोडक्ट्स हैं जो मैं रेकमेंड करता हूं और एक भी वो प्रोडक्ट नहीं मिलेगा जिसे मैं रेकमेंड नहीं करता। ये बजाज का Geyser अच्छा है, इसके अंदर आपको फीचर्स अच्छे मिलते हैं। जब ये दो साल पहले नया मॉडल लॉन्च हुआ था तो तब से ही ये मॉडल चल रहा है। लास्ट ईयर से अब ये फाइव स्टार रेटिंग की जगह फोर स्टार रेटिंग हो गई है, क्योंकि 2023 के अंदर स्टार रेटिंग चेंज हुई है। यही एक डिफरेंस आया है इन दो सालों के अंदर, otherwise the model is the same. But एक चीज़ आज भी बजाज ने चेंज नहीं करी, जो छोटा सा कॉन मैंने लास्ट ईयर भी आपको बताया था, वो ये है कि इनका ग्लास लाइन टैंक तो है लेकिन ग्लास लाइन एलिमेंट नहीं है। वो कॉपर का जो एलिमेंट दी है, दिया है इन्होंने, वो अच्छा है बट वो ग्लास लाइन नहीं है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट, अ, Geyser नहीं बनता ऐसे एरियाज के लिए जहां पे बहुत ज़्यादा टीडीएस का पानी है, यानी बहुत खारा पानी है, वहां के लिए ये परफेक्ट नहीं है। But yes, it's a value for money geyser. ये अच्छी चीज़ है कि आप अगर आपका budget कम है तो आप इस Geyser को ले सकते हैं बिना झिझके। और क्या वेट कर रहे हैं, जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां लिंक दिए हैं इसके। Best geyser in india 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर फोर पे आने वाला Geyser है क्रॉम्पटन का अर्नो नियो, जो कि 15 लीटर मॉडल आपको 2000 वॉट यानी 2 किलो वाट की पावर और 8 बार के प्रेशर के साथ मिलता है and it is too good. Crompton का ये मॉडल 5 स्टार रेटेड है और मेटल बॉडी के साथ आता है और इस पे नैनो पॉलीबैंड टेक्नोलॉजी का यूज करा गया है जिससे टैंक की लाइफ बहुत ज्यादा इंक्रीज होती है। एंड you know इसे चेक करने के लिए हमारे पास कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट या मीटर नहीं है जो हम ये चेक करके बता सकें, but if the brand is saying then it is good. Crompton brand ने 1200 ग्राम्स का सुपीरियर हीटिंग एलिमेंट यूज किया है जिससे उनका मानना है कि पानी जल्दी भी गर्म होगा और ज्यादा देर तक गर्म भी रहेगा। और इसमें आपको मैग्नीशियम एनोड रॉड भी देखने को मिलती है। ये Geyser टेम्परेचर कंट्रोल नॉब के साथ आता है और सेफ्टी फीचर्स में इसमें आपको एक multi functional safety valve, auto cut off feature और आईएसआई सर्टिफिकेशन भी देखने को मिलती है, which is a very very good thing. Crompton का ये मॉडल वे करता है लगभग 10 केजीज और आपको ब्रांड इस पे देगा 2 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, 2 इयर्स की warranty on the element and 5 years warranty on the inner tank. Now let's talk about pros and cons, लेकिन उससे पहले आपको price बताऊं, ये भी 6000 रुपए का कॉस्ट करता है, उतना ही जितना आपको बजाज का Geyser कॉस्ट करेगा। अब आपको देखना है कि आपको बजाज का Geyser ज्यादा सूटेबल है या फिर क्रॉम्पटन का। मेरे हिसाब से दोनों गीजर्स अपने अपने हिसाब से बहुत ज्यादा अच्छे हैं और दोनों ही परफेक्ट फिट नहीं हैं किसी भी ऐसे एरिया के लिए जहां बहुत ज्यादा खारा पानी या फिर हाई टीडीएस वाटर आता हो, क्योंकि इन दोनों के अंदर अपने अपने set of pros and cons हैं। मैं पहले आपको इसके प्रोज एंड कॉन्स बताता हूं। ये एक अच्छा Geyser है, मेरे हिसाब से best value for money geyser है। इसमें आपको features अच्छे मिलते हैं, particularly the safety features, magnesium anode rod भी मिलती है, but it misses out on a few things, जैसे इसमें ग्लास लाइन टैंक या ग्लास लाइन एलिमेंट नहीं है, जिसकी वजह से मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ये बहुत ज़्यादा खारे पानी के लिए सूटेबल नहीं है। अगर आपके एरिया के अंदर हाई टीडीएस वाटर है, don't buy this geyser, buy something else. और एक और चीज़ आपको समझाता हूं कि जहां पे भी ऐसा पानी आता है वहां पे मेटल बॉडी का Geyser आप अवॉइड करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। आपको एबीएस प्लास्टिक बॉडी का Geyser ही प्रेफर करना चाहिए ऐसे एरियाज में। बट अदरवाइज अगर आपका budget कम है और आपके एरिया में पानी बिल्कुल soft है, then go for this one. It is a fantastic geyser in this budget. आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। And what are you waiting for? इसके लिंक्स दे दिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और vmone geyser and heater list में भी, जाइए जल्दी से चेक करिए इसे। Best geyser in india 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर 3 पे एक्चुअली में दो गीजर्स आते हैं सेम ब्रांड के। मैं आपको एक Geyser दिखाऊंगा और आपके ऊपर ऑप्शन छोड़ूंगा कि आपने ये वाला Geyser लेना है। एक्चुअली ये रहा वो Geyser हैवेल्स का, या फिर आपने हेवल्स का ही दूसरा एक Geyser है वो लेना है, क्योंकि हर घर की हर वॉशरूम की रिक्वायरमेंट्स बिल्कुल डिफरेंट हैं। हॉरिजॉन्टल गीजर्स आजकल बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। जो वर्टिकल गीजर्स हैं यानी जो इस तरह से होते हैं उसके लिए हर वॉशरूम में स्पेस है या नहीं I can't say, but इस हॉरिजॉन्टे Geyser में यानी हैवेल्स हॉरिजॉन्टे Geyser में आपको features कुछ ज़्यादा मिलते हैं, इसलिए मेरे हिसाब से ये एक बेटर Geyser है, बेटर ऑप्शन है। Rest is your choice. बहरहाल आपको ये बता दूं कि हैवेल्स के हॉरिजॉन्टे के अंदर आपको 2000 वाट की पावर मिलेगी और ये 8 बार प्रेशर के साथ आता है। और हैवेल्स के ही एडोनिया स्पिन के अंदर भी आपको यही पावर और यही 8 बार प्रेशर मिलेगा, which is a good thing. Havells का ये वाला यानी हॉरिजॉन्टे मॉडल 4 स्टार रेटेड है, जबकि एडोनिया स्पिन 5 स्टार रेटिंग के साथ आता है। ये भी एक डिफरेंस है, लेकिन इसके अलावा हॉरिजॉन्टे के अंदर आपको कहीं ज्यादा features मिलेंगे। ये एक बहुत ही सॉलिड और स्टर्डी एबीएस बॉडी के साथ आता है। और आप में से कई लोग सोचेंगे भाई मेटल से ज्यादा अच्छा एबीएस प्लास्टिक होता है क्या? एक्चुअली में होता है। कैसे, यही बताता हूं आपको। आज की डेट के मॉडर्न डे जितने भी गीजर्स हैं वो सारे हीट सेफ मटेरियल्स जैसे एबीएस प्लास्टिक या फिर एक मेटल से बनाए जाते हैं, लेकिन मैं उन सब में से रेकमेंड करूंगा हीट सेफ प्लास्टिक यानी एबीएस बॉडी के geysers. Why? Because they are light in weight but उनकी प्रॉपर्टीज ज़्यादा अच्छी होती हैं। आप अगर एक कोस्टल एरिया में रहते हैं या फिर एक ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पे बरसात ज़्यादा होती है, या फिर आपके एरिया में पानी का टीडीएस यानी खारापन बहुत ज़्यादा है, तो आपको एक प्लास्टिक बॉडी का ही Geyser लेना चाहिए। मेटल के Geyser पे आउटर बॉडी पे जंग लग सकता है और उसकी कोई भी ब्रांड आपको गारंटी नहीं देगा। इसलिए it is better to buy a ABS plastic body geyser in today's world. Havells के इस Geyser के अंदर फेरो ग्लास कोटिंग टेक्नोलॉजी मिलेगी, यानी ये ग्लास लाइन कोटिंग के साथ आता है जिसे हैवेल्स ने अपना नाम दिया है। और इसमें Incoloy glass coated heating element भी मिलता है। और अगर आपको इस बात को सरल भाषा में समझाऊं तो आपको ये समझना है कि ये जो हीटिंग एलिमेंट है वो ग्लास कोटेड तो है ही, लेकिन ये सुपीरियर क्वालिटी का बना है, इसलिए इसे कहा जाता है Incoloy glass heating element, and it is a very good thing. ये Geyser IPX4 rating के साथ आता है और इसमें आपको मैग्नीशियम एनोड रॉड भी देखने को मिलेगी और उसी के साथ आपको वर्ल फ्लो टेक्नोलॉजी भी इसमें देखने को मिलेगी। वर्ल फ्लो टेक्नोलॉजी का सरल भाषा में मतलब ये है कि Geyser के अंदर ठंडा पानी तो होगा ही, जब वो गर्म होगा और आप जब उसे निकालेंगे तो ठंडा पानी और ऐड भी होता जाएगा, और ठंडा और गर्म पानी अगर आपस में मिक्स हुए तो आपकी जो पावर कंजम्पशन है Geyser की वो ज़्यादा बढ़ जाएगी और वो वर्ल फ्लो टेक्नोलॉजी करती है उसे अवॉइड करके, यानी ये ठंडे और गर्म पानी के बीच में जो कनेक्शन है उसे अवॉइड करेगी, जिससे पावर कंजम्पशन ज्यादा नहीं बढ़ेगी। And that is a fantastic technology. इस Geyser के साथ आपको एक रिमोट कंट्रोल भी मिलता है जिससे आप इस Geyser को ऑन या ऑफ या फिर टेम्परेचर कम या ज्यादा या और बाकी सारे फीचर्स को कंट्रोल कर सकते हैं। And it is a good thing. मैंने कभी नहीं सोचा था कि एक Geyser के साथ भी रिमोट कंट्रोल आएगा, बट ये बहुत छोटा सा रिमोट कंट्रोल है, आप इसे अपने वॉशरूम में ही रख सकते हैं। And you know what do I say, अगर आपको इस फीचर की ज़रूरत है then this is certainly the best geyser that you can buy today. और अगर आप रिमोट कंट्रोल यूज ना करना चाहें तो Geyser की बॉडी पे ही टच कंट्रोल पैनल है जिससे आप सारे फीचर्स को मैनेज कर सकते हैं। And last but not the least, Havells ने सेफ्टी का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखा है और आपको सेफ्टी वाल्व के साथ साथ एक शॉक प्रूफ प्लग भी दिया है जो एक बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है। हैवेल्स का ये Geyser 13.7 केजीज वे करेगा, जबकि एडोनिया स्पिन 9.6 केजी वे करता है। दोनों में वारंटी आपको 2 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव, 4 इयर्स की on the heating element and 7 years की वारंटी मिलेगी ऑन द टैंक. दोनों में सेफ्टी फीचर्स बिल्कुल सेम है, लेकिन आपको इसमें ओरिजोंटे में थोड़े ज़्यादा फीचर्स मिलते हैं। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें, ज़रूर करते हैं। ये दोनों बहुत ज़्यादा अच्छे गीजर्स हैं। इन दोनों में आपको फीचर्स बहुत ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन ओरिजोंटे में ज़्यादा फीचर्स आपको मिलेंगे। एक रिमोट कंट्रोल मिलेगा, इसमें सेफ्टी फीचर्स भी थोड़े से ज़्यादा हैं एंड ये कुछ ज़्यादा बेटर टैंक की टेक्नोलॉजी और इनकॉलॉय हीटिंग एलिमेंट के साथ आता है। ये मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ है। अब रिमोट कंट्रोल की आपको ज़रूरत है या नहीं, but it is a feature, आप यूज़ करना चाहें then it is good, otherwise you know आप उसे डिजिटल कंट्रोल पैनल से भी यूज़ ऑपरेट कर सकते हैं। कॉस्ट की बात करें तो ये लगभग 13,500 रुपीस कॉस्ट करता है और अडोनिया स्पिन लगभग 11,000 रुपीस। ये दोनों कॉस्ट जो हैं ये मेरे हिसाब से थोड़ी सी ज़्यादा है in comparison with the competition. यही बनता है इसका एक कॉन। अदरवाइज इन गीजर्स में, इनकी क्वालिटी में, इनके सेफ्टी फीचर्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। I have no issues whatsoever with their quality. पानी बहुत जल्दी गर्म होगा और बहुत देर तक वो गर्म रहेगा Geyser के अंदर। ये एक सबसे बड़ी चीज़ है जब किसी Geyser को हम इंस्टॉल करते हैं, उसे यूज़ करते हैं, you know that is what we need. और सेफ इतना ज़्यादा है, इसलिए मेरे लिए ये बनते हैं बहुत ही ज़्यादा शानदार पिक्स। अब आपकी मर्जी है, मैंने दोनों के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी दिए हैं और vmone geyser and heater list के अंदर भी दिए हैं। What are you waiting for, जाइए उस लिस्ट को डाउनलोड करिए, आप एक अच्छा Geyser खरीदने वाले हैं। Best geyser in india 2022 के मेरी लिस्ट में नंबर 2 पे आने वाले दो गीजर्स हैं, फिर से दो, हाँ, एओ स्मिथ के दो गीजर्स हैं जो मेरी लिस्ट में नंबर टू पे आते हैं। ये लास्ट ईयर तक नंबर वन पे थे, लेकिन इस साल कुछ चेंज आया है और वो चेंज मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन एओ स्मिथ के दोनों मॉडल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। सीरीज़ 15 मॉडल को मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूं और अपने घर में भी इसे बहुत अरसे से यूज़ करते हुए बहुत खुश हूं। इसमें कोई प्रॉब्लम मुझे आज तक नहीं मिली। लेकिन इस बार मैंने एओ स्मिथ का S H S fifteen model लिया, जो कि ये वाला मॉडल है, and I am really happy with this model. Series 15 model के अंदर आपको 2 किलोवाट या फिर 3 किलोवाट दोनों टाइप की पावर ऑप्शंस मिलेंगी, लेकिन ये वाला मॉडल सिर्फ 2 किलोवाट पावर के साथ आता है। हाउएवर दोनों सीरीज के अंदर आपको 8 बार प्रेशर मिलेगा, which is a very good thing. दोनों सीरीज 5 स्टार रेटेड हैं और दोनों में आपको एबीएस प्लास्टिक बॉडी देखने को मिलेगी। दोनों में blue diamond glass line tank आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जहां सीरीज 15 के अंदर आपको glass coated Incoloy heating element मिलता था, वहीं एसएचएस के अंदर आपको ग्लास कोटेड हीटिंग एलिमेंट मिलेगा, वो इनकोलॉय हीटिंग एलिमेंट नहीं है। सीरीज 15 के अंदर आपको मैग्नीशियम एलॉय एनोड रॉड मिलेगी, जबकि एसएचएस के अंदर आपको मैग्नीशियम एनोड रॉड मिलेगी। दोनों में डिफरेंस क्या है? मैग्नीशियम एलॉय एनोड रॉड थोड़े ज्यादा खारे पानी के अंदर भी ज्यादा इफेक्टिवली काम करेगी, जबकि मैग्नीशियम की नॉर्मल एनोड रॉड थोड़ी सी कम इफेक्टिव होगी। ये डिफरेंस है और ये बड़ा डिफरेंस है जहां पे पानी ज्यादा खारा है, इसीलिए ये आपको सोच समझने के बाद ऑर्डर करना है। सीरीज 15 के अंदर आपको टेम्परेचर कंट्रोल नॉब मिलती है, लेकिन एसएचएस के अंदर आपको नहीं मिलती। दोनों ही गीजर्स के अंदर आपको एडवांस्ड पीओएफ इंसुलेशन तो मिलेगी, सेफ्टी फीचर्स भी मिलेंगे जैसे थर्मल कट ऑफ और सेफ्टी वॉल्व और आईएसआई मार्किंग, लेकिन एसएचएस के अंदर आपको IPX4 रेटिंग भी मिलेगी, जिसका मेंशन कहीं भी एओ स्मिथ सीरीज 15 में नहीं है। एओ स्मिथ के दोनों ही मॉडल्स लगभग 10 केजीज वे करते हैं, लेकिन इनकी वारंटी में काफी फर्क है। ब्रांड आपको देता है एसएचएस मॉडल पे 2 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और 2 इयर्स की ही warranty on the heating element and 5 years warranty on the tank, जबकि आपको सीरीज 15 के अंदर मिलती है 2 इयर्स कॉम्प्रिहेंसिव, 4 इयर्स की warranty on the heating element and 7 years warranty on the tank, and that is a fantastic warranty package. अब आपको कॉस्ट बताऊंगा तो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। एसएचएस मॉडल आपको सेवन थाउजेंड रुपीज़ कॉस्ट करेगा इस समय, जबकि सीरीज 15 के अंदर दो मॉडल्स आते हैं, मैंने आपको बताया था, एक 2 किलोवाट और एक 3 किलोवाट। इनमें फ़र्क ये है कि अगर आप 3 किलोवाट लेते हैं, जैसे मैंने अपने घर में लगाया हुआ है, वो बहुत जल्दी पानी गर्म करेगा, बिकॉज ऑब्वियसली वो 3 किलोवाट पावर के साथ आता है, उसका एलिमेंट थोड़ा ज़्यादा पावरफुल है and at the same time वो इलेक्ट्रिसिटी भी ज़्यादा कंज्यूम करता है।
बट जिसे जल्दी है और जो जल्दी पानी गर्म चाहते हैं वो थ्री किलोवाट वाला ही Geyser लेते हैं। आपको टू किलोवाट का सीरीज 15 कॉस्ट करेगा टेन थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़, जबकि थ्री किलोवाट का कॉस्ट करेगा इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। ये प्राइसेस चेंज हो सकते हैं, इसलिए मैंने सभी गीजर्स के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं और V M one geyser and heater list में दिए हैं। आप इसे जल्दी से डाउनलोड करके चेक करिए क्योंकि ये गीजर्स बहुत ज़्यादा शानदार हैं। आपको इनके प्रोज एंड कॉन्स बताऊं? चलिए बताता हूं। ये गीजर्स बहुत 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 ज़्यादा अच्छे हैं। दोनों गीजर्स यानी सीरीज 15 और एस एच एस दोनों मॉडल्स बहुत ही अच्छे हैं। इनमें आपको किसी टाइप की परेशानी नहीं होगी। They are build from a fantastic ABS plastic body और इनमें जो ग्लास टैंक है उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। हाँ, आप किसी भी ग्लास टैंक के Geyser को लेंगे, चाहे वो किसी भी ब्रांड का हो, और अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा खारा पानी आता है तो आपको वो टिक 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 या कट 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 की आवाज़ आती है जब आप Geyser को ऑन करेंगे तो, और वो खारे पानी के जो अंदर you know salt होता है वो ग्लास टैंक से टकराता है, जिसकी वजह से ये आवाज़ आती है। There is nothing wrong in your geyser. So आपको उसमें क्रैकिंग साउंड पे बहुत ज़्यादा you know worry नहीं करना है, डोंट वरी अबाउट दैट. मेरे हिसाब से ये गीजर्स बहुत ज़्यादा इफेक्टिवली काम करते हैं। You know आप एक बारी ऑन करेंगे बहुत लंबे टाइम तक पानी इसमें गर्म रहेगा और मैं खुद पर्सनली इसे यूज़ करता हूँ, that is why I can safely say that. मुझे सिर्फ एक ही चीज़ लगी कि इंस्टॉलेशन टीम आपसे चार्जेस लेगी एस एच एस मॉडल के लिए, you know they charge you four hundred rupees और उसके बाद आपको वो as a you know return gift आपको वो चार सौ रुपये लेके दो पाइप्स पकड़ा देगी। सो, ये पाइप्स बॉक्स में निकलने चाहिए थे। They are charging good amount of money, but ठीक है नहीं दे रहे हैं एस you know A Smith वाले, बट दैट्स ओके. बट अगर मैं आपको एक और प्रो बताऊं इसका कि मैग्नीशियम एनोड रॉड जो आपको इस मॉडल में मिलती है और जो मैग्नीशियम एलॉय एनोड रॉड आपको सीरीज 15 के अंदर मिलती है, both are very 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 effective. क्योंकि मैं इसे लगभग तीन साल से यूज कर रहा हूं और अभी तक magnesium anode alloy anode rod अभी तक खराब नहीं हुई। And that is you know that itself explains कि बहुत अच्छी लाइफ है एलॉय एनोड रॉड की। And probably that is why A O Smith थोड़ा सा प्रीमियम भी चार्ज करते हैं अपने गीजर्स पे, विच इज कंप्लीटली एक्सेप्टेबल. अब आप क्या वेट कर रहे हैं? मेरे हिसाब से they are one of the best geysers that you can buy in India. ये नंबर टू पर रैंक करते हैं मेरी लिस्ट में। आपको इसके सारे लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और V M one geyser and heater list में, जल्दी से जाइए इसे चेक करिए। Best geyser in India 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर वन पे आने वाले दो फिर से Geyser हैं और वो इस बार रिकॉल्ट के हैं।
मैं रेकॉल्ट के ओमनी डीजी को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहा हूँ क्योंकि ये वाला Geyser मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छा है। और दूसरा है रेकॉल्ट का ये वाला Geyser जिसका नाम है आंद्रे स्लिम। ओमनी डिजिटल यानी डीजी के अंदर और आंद्रे स्लिम के अंदर सिर्फ एक फ़र्क है, रादर दो फ़र्क हैं। आंद्रे स्लिम 20 लीटर मॉडल है इंस्टेड ऑफ 15 लीटर और ओमनी डीजी 15 लीटर मॉडल है बाकी सभी गीजर्स की तरह। अब आप चूज कर सकते हैं आपको कौन सा Geyser लेना है। और ओमनी डीजी के अंदर आपको 7.5 बार प्रेशर मिलता है, बट आंद्रे स्लिम के अंदर आपको 8 बार प्रेशर मिलता है। क्या ये बहुत बड़ा फर्क है? जरा जानिए। अगर आप एक हाई-राइज बिल्डिंग में रहते हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आपको 7 या उससे ज़्यादा बार प्रेशर के Geyser को खरीदना चाहिए। 7, 7.5, 8 आप कोई भी ले सकते हैं, लेकिन उससे कम के गीजर्स को आप अवॉइड करें क्योंकि Geyser के अंदर वो कैपेसिटी होनी चाहिए उस प्रेशर को होल्ड करने की, वो दूसरे सस्ते गीजर्स के अंदर नहीं होती और वो हाई-राइज बिल्डिंग्स के लिए बिल्कुल सूटेबल नहीं होते। मेरी अगर सलाह माने तो हर किसी को 7 या उससे ऊपर के बार प्रेशर का Geyser लेना चाहिए, चाहे आप ग्राउंड फ्लोर पे रहते हैं, because safety is the most important thing that you should care for. Record के आंद्रे स्लिम के अंदर आपको 4 स्टार रेटिंग मिलती है और ओमनी डीजी के अंदर आपको 5 स्टार रेटिंग। ये भी एक फर्क है दोनों गीजर्स में, बट दोनों ही गीजर्स के अंदर बहुत अच्छी क्वालिटी की पॉलीप्रोपिलीन बॉडी के मटेरियल का यूज करा गया है, which is a very good thing. Record के इन दोनों ही मॉडल्स के अंदर आपको टाइटेनियम प्लस टेक्नोलॉजी मिलती है, यानी टाइटेनियम स्टील टैंक मिलेगा with titanium enamel coating on the heating element. लेकिन ओमनी डीजी के अंदर आपको एक चीज एडिशनल मिलती है which is silver ion technology. जैसे मैंने आपको ग्लास लाइन टैंक के बारे में बताया था, जो कि बहुत अच्छी चीज है और बहुत प्रीमियम गीजर्स के अंदर आती है, जिससे खारे पानी से बहुत ज्यादा सेफ्टी होती है और आपको बहुत अच्छा गर्म पानी देर तक मिलता है स्टील टैंक को खराब करे बिना। टाइटेनियम एनामल कोटिंग उससे भी दो नॉचेस ऊपर है, वो और भी ज़्यादा प्रीमियम चीज़ है और स्टील टैंक को बहुत लंबे अरसे तक खराब नहीं होने देगी, and that is a very good thing. और इन दोनों रेकॉल्ट के गीजर्स में ना सिर्फ टैंक, आपको एनामल के ऊपर भी ये टाइटेनियम की कोटिंग मिलती है। Now this is wonderful. दोनों में आपको फ्लेक्सोमिक्स टेक्नोलॉजी का यूज करा हुआ मिलेगा, जो कि कुछ कुछ वही वर्ल फ्लो या स्विर्ल फ्लो टेक्नोलॉजी की तरह ही है, जो कि ठंडे और गर्म पानी को आपस में मिक्स होने से बचाएंगी, जिससे इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन हमेशा कंट्रोल में रहेगी। ओमनी डीजी के अंदर आपको टच कंट्रोल पैनल मिलता है और साथ में एक बहुत ज़्यादा शानदार सेफ्टी फीचर मिलता है, जो कि मैंने पहली बार किसी Geyser में देखा, वो है ऑटो डायग्नोसिस। मान लीजिए Geyser में किसी भी टाइप की इंटरनल कोई फॉल्ट आ गई, जो कि आपको पता नहीं चली, आपकी पावर सप्लाई बिल्कुल ओके है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई, तो Geyser में किसी भी टाइप का खतरा ना पैदा हो जाए और आप सेफ रहें, इसलिए ये ऑटो डायग्नोसिस की एक चिप जो कि किसी इस Geyser में लगाई है वो ऑटोमेटिकली पावर को कट ऑफ कर देगी Geyser से और आपको सेफ रखेगी। Now this is a fantastic feature, fantastic safety feature जो मैंने किसी भी और Geyser में आज तक नहीं देखा और इसीलिए ये एक नंबर वन पे आने वाला Geyser है। इसके अलावा आपको दोनों ही गीजर्स में बाकी सभी सेफ्टी फीचर्स मिलेंगे, जैसे auto power off, children care mode and safety valve. Andre slim क्योंकि 20 लीटर मॉडल है, ये वे करता है 12 केजीज और ओमनी डीजी क्योंकि 15 लीटर मॉडल है, ये वे करता है 10 केजीज। दोनों की वारंटी में भी थोड़ा सा फर्क है। आंद्रे स्लिम के अंदर आपको 2 इयर्स की कॉम्प्रहेंसिव और 3 इयर्स की वारंटी मिलेगी ऑन दी हीटिंग एलिमेंट, जबकि आपको यही 2 इयर्स की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी ओमनी डीजी में भी मिलेगी, लेकिन साथ में 4 इयर्स की वारंटी मिलेगी on the heating element. Andre slim आपको कॉस्ट करेगा 9500 रुपीज इस समय और 11,200 रुपीज कॉस्ट करेगा ओमनी डीजी इस समय। ये प्राइसेस चेंज हो सकते हैं, इनके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और vmone geyser and heater list में भी, उसे भी आप ज़रूर चेक करें क्योंकि उसी में आपको वो सारे मॉडल्स मिलेंगे जो मैं रेकमेंड करता हूँ गीजर्स के और हीटर्स के, जिससे आप एक सही प्रोडक्ट चुनेंगे। अब आपको बताता हूँ इनके प्रोज एंड कॉन्स। मेरे हिसाब से इनके कोई खास कॉन्स है नहीं। मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ कि आंद्रे स्लिम के अंदर मुझे फिटिंग पाइप साथ में नहीं मिले, इंस्टॉलेशन टीम ने भी नहीं दिए। Otherwise you know it could have been the best you know geyser with no cons. मुझे और कोई कॉन नहीं लगा इसके अंदर, सारे सेफ्टी फीचर्स हैं इसके अंदर, सारी चीज़ें हैं और ये बहुत रीजनेबली प्राइस 20 लीटर Geyser है, जिसकी वजह से ये मेरी लिस्ट में नंबर 1 पे टॉप करने वाला Geyser बना। और ओमनी डीजी के अंदर मैं सिर्फ एक ही कॉन कह सकता हूँ, you know अगर मैं ज़बरदस्ती कहना चाहूँ कि 7.5 बार प्रेशर है, 8 नहीं, but does it really make any difference? नहीं। आप 35 से 40 फ्लोर तक भी अगर रहते हैं तो भी 7.5 bar pressure is very very good, it is absolutely good enough और आपको कुछ वरी करने की ज़रूरत नहीं है। बट आप जब प्रोज की बात करेंगे तो इतने सारे हैं। I am really impressed with this self diagnosis feature. ये सेफ्टी फीचर मैंने आज तक किसी भी Geyser में नहीं देखा। आपने कभी सुना है माइक्रोचिप लगी है जो सेफ्टी फीचर्स पे काम कर रही है किसी एक Geyser में dedicatedly, which is a very very good thing.
ऑटो कट ऑफ वगैरह फीचर्स, सेफ्टी फीचर हर Geyser में होता है, चाहे आप 5000 का Geyser क्यों ना लें, but this feature is really exceptional. इसमें जो टाइटेनियम कोटिंग करी गई है ये अपने आप में एक बहुत प्रीमियम है एंड इट रियली कॉस्ट, लेकिन फिर भी कॉस्ट को बहुत कंट्रोल में रखा गया है रेकॉल्ड की तरफ से। And Racold is one of the best world known brands in the heating you know geyser, storage geysers, और ये चीज़ हम उनसे एक्सपेक्ट करते हैं that they give the best quality geysers to you know everyone. इन दोनों से आप जब पानी गर्म करेंगे तो वो जल्दी गर्म भी होगा और बहुत लंबे टाइम तक गर्म भी रहेगा, जो हमें एक बेसिक रिक्वायरमेंट होती है किसी भी Geyser की सेफ्टी फीचर्स के अलावा। And you know overall I can say they are the best geysers जो मैं खरीद सकता था इस सीज़न में, और मैंने जितने भी गीज़र्स को देखा मे-, मेरे हिसाब से ये बेस्ट लगे। थ्री किलोवाट के एओ स्मिथ Geyser को अगर मैं हटा दूं तो मेरे हिसाब से टू किलोवाट कैटेगरी के अंदर they are the best geysers that you can buy today. अब आप क्या वेट कर रहे हैं, जल्दी से जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इन सभी गीजर्स के आपको लिस्ट दिए हैं and choose whatever you like. मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छे गीजर्स हैं सारे। याद रखिएगा दोस्तों, जितने भी गीजर्स आपने इस वीडियो में देखे उन सबको मैंने खुद खरीदा है, क्योंकि मैं आपके भरोसे काम करता हूँ। मेरे अफिलिएट लिंक को यूज़ करके अपनी परचेज को पूरा करिएगा, इस चैनल की बहुत ज़्यादा मदद होगी। मेरे अफिलिएट लिंक आपको vmone geyser and heater list के अंदर मिलेंगे, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर ऊपर ही देखने को मिलेगी। Please download that and use my links. कोई सवाल है आपका जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं, लिखिए कमेंट सेक्शन में, मैं आपका जल्दी से जल्दी जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। और मैं आपको मिलता हूं अपने अगले वीडियो में बहुत ही जल्दी। Thank you very very much.